Hello everyone, a very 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 good evening to all of you. This is Shantanu Rai. सभी बच्चों का स्वागत है भाई आज के एक और नए सेशन पे, जहां पे मैं आपके सामने लेके आया हूं बहुत ही अमेजिंग सी क्लास। और ये क्लास जैसा कि आपको पता होगा रेगुलर बेसिस पे हमारी क्लास ये चल रही है और इस क्लास को हम बहुत ही अच्छे से इनिशिएट कर रहे हैं। जैसा कि कल आप लोगों ने देखा होगा कि मैंने थोड़ा सा ना प्रीलिम्स के क्वेश्चंस पिक किए थे, तो आज का भी सेशन थोड़ा सा प्रीलिम्स के क्वेश्चंस को पिक करके होगा। मतलब आप लोगों ने अभी तक जितने सेशंस अटेंड करे हैं उसमें मिक्स क्वेश्चंस भी थे, लेवल हाई भी था, लेवल इजी भी था। अभी ना थोड़ा सा आपका माइंडसेट यहाँ पे हो चुका है, आप बिल्कुल रेडी हो चुके हो। तो थोड़ा सा एक बार जल्दी जल्दी प्रीलिम्स वाले क्वेश्चंस को मैं करवा रहा हूँ, ताकि फिर उसके बाद जब मैं मेंस के क्वेश्चंस लाऊंगा तो फिर आपको दिक्कत ना जाए। ठीक है, तो आज का स्टैंडर्ड क्या रहने वाला, ना तो बहुत इजी होगा ना तो बहुत टफ होगा। आज की क्लास में मैं कराने वाला हूं बहुत ज्यादा अच्छे और मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन, जो कि डेडिकेटली पीओ प्रीलिम्स लेवल के हैं, क्लर्क प्रीलिम्स लेवल के हैं। ठीक है, चलिए, सो सभी बच्चे यहाँ पे जुड़ जाओ भाई। Hello, hi, good good evening बेटा, गुड आफ्टरनून, बहुत अच्छे, स्वागत है सभी का। चलिए तो शुरू करते हैं, जरा देख लेते हैं एक बार हमारा आज का मोटिवेशनल कोट यहाँ पे क्या है बेटा। तो आज का मोटिवेशनल कोट बहुत ही डेडिकेटेड और बहुत ही सुंदर सा है, जिसमें आपको बताया गया है, यहाँ पे कहा गया है कि हार वो सबक है ना जो हमें बेहतर बनने का मौका देती है। तो कभी भी हार से ना घबराना मत। अगर कभी आप फेल हो जाते हो, एग्जाम डिस्क्वालीफाई हो जाते हो, तो यहाँ पे ये मत सोच के घबरा जाना कि अरे यार जिंदगी मेरा खत्म हो गई, करियर मेरा खत्म हो गया। नहीं, हमेशा बाउंस बैक करना सीखो। ठीक है ना, बॉल को जब आप दीवार पे मारोगे तो जैसे बाउंस बैक होता है ना, तो वो चीज अपने अंदर लाना शुरू करो। चलिए, तो विदाउट वेस्टिंग टाइम यहाँ पे मैं आपके सामने क्वेश्चन लेके आया हूं। आज मैं होमवर्क क्वेश्चन अभी डिस्कस नहीं कर रहा हूं, उसको मैं किसी और क्लास में कर लूंगा। आज मैं सोच रहा था कि थोड़ा सा पिछले कुछ सालों में जो पूछे गए प्रीलिम्स के क्वेश्चंस थे, डायरेक्टली वही पिक करता हूं आपके सामने। तो ये रहा पहला क्वेश्चन। विदाउट वेस्टिंग टाइम यहाँ पे मैं लेके चल रहा हूं और टाइमर थोड़ा सा मैं इसके लिए लेके चलूंगा भाई। टाइमर क्या हो सकता है इसके लिए, तो तीन मिनट का टाइमर है, मैं इसको नीचे छिपा दे रहा हूं ताकि आप क्वेश्चन पे फोकस करें। जैसे ही तीन मिनट की घंटी बजेगी मैं सेशन को स्टार्ट कर दूंगा। तो जल्दी से देखिए, जिसका भी बन जाए कमेंट बॉक्स में डन लिखिए, अगर हो पाए तो आंसर भी लिख सकते हैं। सेशन को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर कीजिए भाई, जितना ज्यादा हो सके आप जुड़िए, कंसिस्टेंट रहिए। शाम को चार बजे मंडे से फ्राइडे आप कहीं भी रहें, जरूर इस सेशन को देखें। होमवर्क क्वेश्चन मैं देता हूं तो उसको थोड़ा सा सीरियसली आप लोग लेते नहीं हो। एक या दो बच्चे होते हैं जो रिप्लाई करते हैं, बाकी लोग नहीं करते हैं। इसका मतलब ये होता है कि बाकी लोग जो है शायद उस लेवल पे सीरियस नहीं हैं। यही छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपको बाकियों से पीछे कर देती। Thank you so much and well done Nikhil, आप कंसिस्टेंटली रिप्लाई करते हो होमवर्क को, मुझे बहुत अच्छा लगता है।
फ्लोर का क्वेश्चन है भाई, तो इसको दो से तीन या चार केस के साथ भी लेके चाहे तो आप जा सकते हैं। बढ़िया क्वेश्चन है। आज थोड़ा सा स्पीड हम तेज रखेंगे और बनाने की कोशिश करेंगे। लास्ट एक मिनट बचे हैं, एक मिनट पैंतीस सेकेंड। जिस भी बच्चे का हो जाए एक बार ज़रूर मुझे बताना। चलिए हो गया ऑलमोस्ट टाइम, यहाँ पे थर्टी वन सेकेंड्स यहाँ पे लास्ट दिखा रहे हैं। सो लेट्स मूव। देखो आपसे मैं ना ये उम्मीद नहीं करूंगा या ये मैं आपसे प्रेशराइज आपको नहीं करूंगा कि आप आंसर निकालो, आप अटेम्प्ट करो यार, बन जाए अच्छी बात है, नहीं बने कोई दिक्कत नहीं है, प्रीलिम्स के क्वेश्चंस हैं बेटा, ठीक है। चलिए टाइम अप हो चुका है यहाँ पे ऑलमोस्ट, तो शुरू करते हैं सेशन को, इस क्वेश्चन को बनाना। बहुत जल्दी जल्दी बनाएंगे, देखेंगे कि जो गलती है वो गलती कहाँ थी और उस गलती से हम सबक लेके अपने क्वेश्चंस को प्रॉपर कवर अप करेंगे। देखो हुआ क्या है कि यहाँ पे बोला गया है कि कितने लोग हैं टोटल, यहाँ पे बोला गया है क्वेश्चन में कि आठ लोग हैं बेटा, है ना, आठ लोग हैं और ये अलग अलग आठ स्टोरी, एट स्टोरी बिल्डिंग पे रहते हैं। तो फ्लोर वाला क्वेश्चन या बॉक्स वाला क्वेश्चन आ जाए ना तो जल्दी से आप ये किया करो, ठीक है, बिना समय गंवाए इसको आप जल्दी से बनाया करो। और जब आप इसको जल्दी से बनाओगे ना तो फिर आपको इसका बहुत बड़ा बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। सिंगल केस से आप जाना भी मत, तीन केस तो लेके चलता ही हूं मैं, तीन से ज्यादा भी हो सकता है, तीन से कम मत करना, तीन में आराम से काम बन जाएगा, ठीक है। शुरुआत जो कि होती है ये यहां से होती है, ये एक इंपॉर्टेंट चीज है कि the consecutive alphabetically named person does not live on the adjacent floor. मतलब अगर एम है ना तो उसके बगल में एन ऊपर भी नहीं आ सकता, नीचे भी नहीं आ सकता। ये क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है, ध्यान से समझना। आगे देखो क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं यहां से कि जो क्यू नाम का व्यक्ति है ना वो किसी विषम संख्या वाले फ्लोर पे रहता है, ठीक है, और आर से तीन नीचे है, ठीक है। क्यू किसी विषम संख्या पे है लेकिन आर से तीन नीचे, तो इसका मतलब क्यू जो है वो यहां पे तो नहीं हो सकता सात पे।
अगर Q को पांच करूं तो R यहां हो जाएगा, R से एक दो तीन नीचे। Q को अगर मैं तीन पे रखता हूं तो एक दो तीन यहां पे कौन आ जाएगा, R। ऐसा भी हो सकता है Q सबसे बॉटम पे हो तो एक दो तीन यहां पे देखा जाए तो R होगा। मेरे ख्याल से ये बात आपको समझ में आ चुकी है, ठीक है। आगे देखो, आगे बोला गया कि S जो है ना वो Q और R के बीच में। अच्छा, Q और R के ठीक बीच में अगर S है तो यहां पे आप चेक करो, ठीक है, Q और R के अगर बीच में S होगा तो R के जस्ट बाद तो S हो नहीं सकता क्योंकि एडजेसेंट हो जाएंगे कंसेक्यूटिव लेटर्स, तो S यहीं आएगा, है ना, R के बगल में नहीं आ सकता, मतलब इसके बीच में आएगा तो यहां आ गया, ठीक है। आगे देखो, आ, आगे देखो, only two person between S and T। बहुत छोटा क्वेश्चन है, S और T के बीच में केवल दो लोग हैं, तो अगर S यहाँ है, एक और दो छोड़ के यहाँ T आ जाएगा, एक और दो छोड़ के T यहाँ आ सकता है क्या, आ सकता है, और एक और दो छोड़ के T यहाँ भी आ सकता है, ठीक है, छोड़ दो। यहाँ पे देखा जाए ऐसे तो एक और दो छोड़ के T यहाँ आ जाएगा, ठीक है, इस वाले केस में थोड़ा सा डाउट है, ठीक है, छोड़ दो। आगे T के लिए बोला गया है कि T जो है वो बॉटम पे नहीं आएगा, तो उसने काफी हेल्प कर दी हमारे, तो इसका मतलब एक दो छोड़ के T यहाँ आ जाएगा। आगे देखो, P live on an even number floor. जब आप रेगुलर रहते हो ना तो आपको ये क्वेश्चंस बहुत ईजी लगते हैं। जो P है वो इवन नंबर पे होगा। हमारे पास इवन नंबर की जगह देखो कहाँ दिख रही है, इसमें आठ गायब हो गई, छह गायब हो गई, चार, ठीक है, तो यहाँ पे P चार पे नहीं आ सकता क्योंकि P और Q अगल बगल हो जाएंगे, तो इसका मतलब P आ जाएगा यहाँ पे। इसमें देखो कहाँ पे आएगा भाई, P आ सकता है दो पे और P आ सकता है आठ पे, ठीक है। इसमें देखो जरा सा, इस वाले केस में P कहाँ आ सकता है, P यहां भी आ सकता है और P यहां भी आ सकता है, ठीक है। आगे देखो, the number of floor above P, P के जितने लोग ऊपर है ना, ठीक है, P के जितने लोग ऊपर हैं उतने ही लोग M के नीचे। तो यार इस वाले केस में तो क्लियर हो सकता है कि P के ऊपर जितने लोग होंगे M के नीचे उतने लोग हो जाएंगे, ठीक है। इस वाले केस में थोड़ा सा अभी डाउट है, ठीक है, क्योंकि P अभी आया नहीं है। इवन की बात अगर हमको करना है तो P कहाँ आ सकता है, तो देखो इसमें P यहाँ नहीं आ सकता क्योंकि P यहाँ रखेंगे तो P के जितने लोग ऊपर होंगे तो M यहाँ आ नहीं सकता क्योंकि M के उतने नीचे हो नहीं पाएंगे लोग। इसका मतलब P की जगह यहाँ हो जाएगी आठ पे और M की जगह यहाँ हो जाएगी, मतलब P के ऊपर कितने लोग हैं जीरो, तो M के नीचे भी कितने लोग हो जाएंगे जीरो। इसमें देखो अगर P यहाँ रखता हूं मैं, ठीक है, तो P के ऊपर कितने लोग हो जाएंगे दो, तो M यहाँ रख से उसके नीचे दो हो सकते हैं, यही सेटिस्फाई भी होगा, तो इसका मतलब P यहाँ आ जाएगा। P यहाँ नहीं रख सकते क्योंकि P अगर यहाँ रखेंगे तो P के ऊपर जीरो, तो M के नीचे भी जीरो होना चाहिए, तो M की जगह यहाँ बन नहीं रही है। ध्यान रखना बेटा, कोई लेटर ऐसा तो ना हो जाए जो एडजेसेंट हो कंसेक्यूटिवली, जो अल्फाबेटिकल सीरीज है उसके हिसाब से, ये चीज ध्यान रखेंगे, है ना। O जो है ना वो N से तीन नीचे है, N से तीन नीचे है, तो अगर N यहाँ है तो एक दो तीन, अगर एन से तीन नीचे ओ हो गया तो ये वाला सेट तो हो गया, लेकिन ये केस गलत हो जाएगा, कारण क्योंकि ओ और पी अगल बगल हो चुके हैं, ठीक है। एन से नीचे तीन ओ होगा, ओ एन यहाँ कर लो, ओ यहाँ कर लो, ओ एम एन ओ नहीं होगा, ओ क्यू नहीं होगा, एस ये नहीं होगा, तो ये केस हमारा सही होना चाहिए। इसमें देखो एन से तीन नीचे जाओगे, एन अगर यहाँ पे रखोगे तो एक दो तीन पे ओ नहीं आ सकता, एन यहाँ रखोगे तो एक दो तीन पे ओ नहीं आ सकता, तो ये भी केस गलत हो जाएगा, ये केस बिल्कुल सही हो जाएगा। देखो आर से एस नहीं है, टी के बाद यू नहीं है, पी के बाद क्यू, एडजेसेंट कोई भी नहीं लेटर ऐसा है जो अल्फाबेटिकली हमारा एडजेसेंट है यहाँ पे। तो उम्मीद है कि आपको ये वाला क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, और मैं देख पा रहा हूं कि आप लोग आंसर्स के बहुत ही आराम से बना चुके हैं, बहुत स्मूथली यहाँ पे बना भी चुके हैं। चलिए लेट्स मूव, ठीक है, आ जाते हैं इस क्वेश्चन पे। देखो ये वाला क्वेश्चन क्या है, ये सारे क्वेश्चन जो हैं वो एग्जाम ओरिएंटेड होने वाले हैं बेटा। तो इस क्वेश्चन के लिए मैं आपको देने वाला हूं दो मिनट चालीस सेकेंड। समय शुरू हो चुका है without wasting time, come on. ये वाला क्वेश्चन बेटा sbi clerk का पूछा गया है। चलिए गाइस जल्दी से बना दीजिए। पिछले वाले क्वेश्चन को अगर मैं नहीं भी बताता तो भी मेरे ख्याल से आपका बन जाना था, क्योंकि इतना आसान था और उसी तरीके से मिलता जुलता ये वाला क्वेश्चन भी है। लास्ट के एक मिनट बचे हैं गाइस, कम ऑन। चलो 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 जल्दी से, आसान से क्वेश्चन है। आज थोड़ा सा मैं आपको ये दिखाना चाह रहा हूँ कि अगर आप रेगुलर क्लासेस में आते हो ना तो प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन आपके लिए कंसर्न है ही नहीं, कंसर्न मेंस वाले होते हैं, वो मैं आपको कराऊंगा।
चलिए भाई टाइम अप हो चुका है यहाँ पे। सो मैं देखता हूँ, मैं देख पा रहा हूँ यहाँ पे आंसर इसका आसानी से आप बना चुके हैं। बहुत छोटा सा क्वेश्चन है कि आठ लोग हैं, एक स्ट्रेट लाइन पे खड़े हैं और अच्छी बात क्या बोलेगी, सबका चेहरा कहाँ पे है, नॉर्थ में। तो ये क्वेश्चन बहुत बेसिक हो जाता है और मुझे नहीं लगता है कि इसको बताना भी बहुत ज़रूरी है, आप आराम से कर लोगे। आज के सेशन में ना बेसिकली मैं यही ट्राई कर रहा हूँ कि आपके सामने जो क्वेश्चंस हो ना वो आप देख के बना लो। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इसी के अंदर दो केस करेंगे, एक ऊपर और एक नीचे, क्योंकि केस यहाँ पे दो करने का रीजन है क्योंकि सबका चेहरा नॉर्थ में है तो राइट लेफ्ट में दिक्कत नहीं जाएगी, ठीक है। So let's move with the new segment, question देख लेते हैं, ठीक है। जो टी है ना वो सेकंड लेफ्ट है वी के, आगे नहीं पता तो वी के लेफ्ट सेकंड पे कौन कर दो टी, जो चीज ना पता उसको अलग से लिखो। अच्छा वी जो है ना वो एक्स के बगल में, एक्स के बगल में यहां भी हो सकता है और यहां भी हो सकता है एक्स के बगल में, ठीक है। आगे देखो एक्स जो है ना किसी एक एंड से दूसरे पर है। अब एक्स किसी एक एंड से अगर दूसरे पर है तो इसका मतलब ये हो सकता है कि यहाँ पे टी हो, यहाँ एक्स हो और उसके बाद यहाँ कौन हो, वी हो। एक कंडीशन। दूसरी कंडीशन ऐसा हो कि एक्स यहाँ हो, एक्स के बगल में वी यहाँ हो, ठीक है, और यहाँ पे कौन हो जाए बेटा, टी यहाँ हो जाए। एक और कंडीशन यहाँ दिखाई दे रही है बेटा, एक और कंडीशन, क्योंकि यहाँ पे we x के बगल में है तो अगर मैं बिना समय गंवाए एक और बना लूं, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, तो आप पाओगे ऐसा भी हो सकता है कि x सेकंड पे हो जाए, v यहां हो जाए, t यहां हो जाए। हो सकता है कि नहीं हो सकता है? आप कहोगे सर बिल्कुल हो सकता है। चलिए तो ये चीज जो हमने थी बना के आपको दे दी। आगे देखो जरा सा नेक्स्ट लाइन इस क्वेश्चन के अंदर क्या कहता है, ठीक है। आगे देखो only three person between S and T. अब अगर टी यहां है तो एक और दो और तीन छोड़ के यहां एस हो जाएगा। इसमें देखो टी यहां है तो एक दो तीन छोड़ के एस नहीं हो सकता, एक दो तीन छोड़ के यहां पे एस हो सकता है। इसमें देखो टी यहां है तो एक दो तीन छोड़ के यहां एस हो सकता है, तीनों केस के साथ चल रहे हैं, ठीक है। और टी के बारे में बोला गया है कि टी जो है ना वो यू से तीन पोजीशन दूर है, टी यू से तीन दूर है मतलब यू यहाँ होगा, एक दो तीन। इसमें टी यू से तीन दूर है तो यू यहाँ कर दो, एक दो तीन। इसमें देखो टी यू से यू तीन दूर है, एक दो तीन, तो यू यहाँ आ जाएगा। सारी कंडीशंस को प्रॉपर लेके चलेंगे बेटा। आगे जेड जो है ना वो डब्ल्यू के जस्ट राइट में होगा, जेड डब्ल्यू के जस्ट राइट में होगा। इसमें तो थोड़ा सा भी कंफ्यूजन है क्योंकि कहीं भी आ सकता है। जेड डब्ल्यू के जस्ट राइट में होगा तो इसमें यहाँ फिक्स हो गया। इसमें देखो ये देखो डन है, W के जस्ट राइट में होगा, and second left of Y। And हमेशा किसके लिए होगा बेटा, फर्स्ट पर्सन के लिए, यानी Z। Z जो है ना वो Y के लेफ्ट दूसरे पर है, ठीक है। इसका मतलब इसमें Y यहाँ होगा, Y के लेफ्ट दूसरे पर Z हो जाएगा, और अगर यहाँ Z हो जाएगा Y के लेफ्ट दूसरे पर, इसमें फिलहाल जगह बच रही है, Z इसमें Y के लेफ्ट दूसरे पर यहाँ हो सकता है और Z Y के लेफ्ट दूसरे पर इसमें हो ही नहीं सकता। ये केस गलत है, ये केस भी गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उसने जो Z वाली बात बोली है ना कि Z W के जस्ट राइट में होना चाहिए। तो अगर मान लेते हैं अगर W यहाँ रखेंगे तो W के राइट में Z यहाँ होगा, जो कि Y के लेफ्ट सेकंड पे नहीं आएगा। तो ये वाला केस भी गलत है, ये वाला केस हमारा आंसर आ चुका है। चेक करो U W Z T Y V X S, ठीक है। अब इसमें कहने वाली बात कुछ है नहीं क्योंकि आपका क्वेश्चन यहाँ पे सही है, सारी कंडीशन आपने यहाँ पे बना ली है। और देखो प्रीलिम्स के क्वेश्चन ना आपको एक मिनट डेढ़ मिनट में उड़ा देने ऐसे क्वेश्चंस, ठीक है। Let's move on next question, ठीक है। थोड़ा सा इस क्वेश्चन को मैं हाइट, एक चीज ध्यान रखना बेटा, ये सेट नंबर सत्रह है तो कंफ्यूज मत होना, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा इसको मैं ऊपर कर दे रहा हूँ, जल्दी से देखेंगे। आज क्वेश्चन इजी है, कारण उसका ये है इजी लग रहे हैं, और इजी आपको लग रहे हैं इसके पीछे का रीजन ये है ना, क्योंकि क्वेश्चन आपने इतनी प्रैक्टिस कर ली है तो आपका ये हाल है। सोचो अगर आपने चौदह पंद्रह दिन केवल लगातार प्रैक्टिस करी तो आपके हालात ऐसे हैं, जब आप हजार दिन कर लोगे तो आपके हालात क्या हो जाएंगे, जरा सोच के देखना। चलिए दो मिनट उड़ाओ।
आसान क्वेश्चन है यार, ये क्वेश्चन भी आसान है और आज के क्वेश्चन आसान ही है क्योंकि आपको कॉन्फिडेंट बड़ा बूस्टअप मिलेगा। स्पीड के साथ नंबर ऑफ क्वेश्चन थोड़ा ज्यादा रखेंगे, ठीक है। जैसे पहला वाला क्वेश्चन किया था ना, वैसे ये वाला भी है। आठ बॉक्स हैं, आठ फ्लोर है, बात एक ही है। चलिए ठीक है, मेरे ख्याल से आप लोगों के लिए बहुत बड़ा कंसर्न है नहीं, ये मुझे भी पता है। और ये तो मैं बस आपको वैसे बता रहा हूं, आप लोगों को बताने की भी जरूरत नहीं है, आप लोग बहुत स्मार्ट लोग हो। ये देखो तीन चार पाँच छः सात, अगर आठ फ्लोर है ना या आठ बॉक्स है तो तीन केस के साथ जाना, ठीक है, याद रखना। अगर आठ से कम है तो दो केस, और आठ से ज्यादा है तो चार केस भी ले सकते हो। तो तीन केस तो एटलीस्ट मैं लेके चल रहा हूं, बाकी जैसा लगेगा हम समय के साथ इसको चेक कर लेंगे, ठीक है। आगे देखो, आ, आठ बॉक्स है, एक के ऊपर एक रखेंगे। पहली लाइन यहां से है, not more than two boxes are placed above Q. मतलब क्या बोला गया, क्यू के ऊपर दो से ज्यादा बॉक्स नहीं है, मतलब दो हो सकते हैं, एक हो सकते हैं। तो क्यू को यहां करो, क्यू के ऊपर दो बॉक्स तो हो सकते हैं, एक और कर लो, क्यू के ऊपर एक बॉक्स हो सकता है, और ऐसा भी हो सकता है क्यू के ऊपर एक ही बॉक्स ना हो, दो से ज्यादा नहीं होंगे, कम हो जाएंगे, ठीक है। तो ये तीन केसेस देखो तुरंत एक्टिव हो गए। आगे देखो there are three boxes between Q and T. तुरंत क्यू यहाँ है तो एक दो तीन छोड़ा टी यहाँ पे, क्यू यहाँ तो एक दो तीन छोड़ा टी यहाँ पे, क्यू यहाँ पे एक दो तीन छोड़ा टी। बहुत जल्दी इसको सॉल्व करेंगे। आगे देखो दो बॉक्स क्या बोला गया बेटा, यू और एस के बीच में, नहीं पता यू और एस अलग से लिख लो, यू और एस के बीच में दो बॉक्स हैं, एस नीचे भी हो सकता है और यू ऊपर भी हो सकता है, ठीक है। आगे बोला गया विच, विच याद रखना हमेशा सेकंड पर्सन के लिए होगा, यानी एस के लिए होगा कि जो एस है वो क्या है, टी के नीचे होने वाला है, ठीक है। और अगर एस टी के नीचे होने वाला है तो इस वाले केस में तो एस की जगह फिक्स होगी कि अगर एस यहाँ है तो एक और दो छोड़ के यहाँ यू आ जाएगा। इसमें थोड़ा डाउट है, इन दोनों में थोड़ा सा डाउट है, ठीक है। आगे देखो यू के बारे में बोला गया है ना, वो टी के जस्ट ऊपर नहीं होने वाला है। अगर यू टी के ऊपर नहीं होने वाला तो भाई एस यहां नहीं आएगा, तो एस यहां रख लो, तो एक और दो छोड़ के यू यहां पे, इसमें एस को यहां कर सकते नहीं है, यहां करेंगे तो एक और दो छोड़ के यू यहां, क्योंकि टी के जस्ट ऊपर नहीं हो सकता, ठीक है। चलो भाई, तो एस और यू का डेटा भी हमारा फिनिश हो गया। आगे देखो, आ, जो पी है ना वो जस्ट ऊपर है वी के, तो पी और वी की लगातार दो जगह कहाँ है, वी के जस्ट ऊपर पी, इसमें यहां हो गया। आ, इस केस में कहीं जगह है क्या पी और वी की, ये केस गलत काट दो। इसमें देखो वी के जस्ट ऊपर पी यहां हो जाएगा, ठीक है। आगे देखो आर जो है बेटा वो डब्ल्यू के ऊपर है, आर डब्ल्यू के ऊपर आर है और ठीक है, but does not place above V. देखो आर डब्ल्यू के ऊपर है, वी के नीचे, ये तो बिल्कुल सेट है। इसमें देखो मान लो डब्ल्यू यहाँ कर दिया, आर यहाँ कर दिया, तो आर डब्ल्यू के तो ऊपर हो जाएगा लेकिन वी के भी ऊपर हो जाएगा, तो ये केस भी गलत है। मुझे नहीं लगता कि आप लोग को इसमें कहीं से कोई दिक्कत गई होगी। ठीक है, कैसे कर ले रहे हो इस क्वेश्चन को, समझ में आ रहा? बहुत जल्दी उड़ा दोगे। चलो बिना समय गंवाए अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं। देखो याद रखना, हर तरह के क्वेश्चंस आपके सामने लेके आ रहा हूं। प्रैक्टिस, प्रैक्टिस और सिर्फ प्रैक्टिस। ये क्वेश्चन क्या है यार, अलग अलग महीने हैं और आपको ऐसे वाले क्वेश्चंस मैंने कराए थे। रुको जरा एक बार इसके पहले देख लेता हूं मैं। अगला क्वेश्चन भी वही है, ठीक है, उसके बाद देख लेते हैं क्या, ठीक है, उसके बाद इजी वाले क्वेश्चन। आज चूंकि मैं इजी वाले क्वेश्चंस के साथ आपके पास आया हूं तो ठीक है, चलो एक काम कर लेते हैं, इसको उड़ा देते हैं पहले, ये वाला कर लो, उसके बाद वाले को देखा जाएगा, इसी को कर लेते हैं। तो यहाँ पर तीन मिनट काफ़ी होगा इसके लिए, टाइम स्टार्ट हो गया है और थोड़ा सा इसको ऊपर कर दे रहा हूँ जस्ट कि आपको दिखाई दे, है ना भाई। ये देखिए समय शुरू है। कराया है ऐसे क्वेश्चन से कराया है यार। महीने नौ हैं और दस महीने हैं और लोगों को भी अरेंज करना है। कम ऑन, एक मिनट बत्तीस सेकेंड, कम ऑन। ये भी ऑलमोस्ट क्वेश्चन ना फ्लोर वाले क्वेश्चन जैसा है, फ्लोर वाले क्वेश्चन जैसा है। ऐसे वाले क्वेश्चंस ना कराए हैं मैंने। पचास सेकंड बचे हैं, कम ऑन।
चलो भाई <clears throat> इस क्वेश्चन को अब बनाते हैं। <clears throat> आज की क्लास में ना थोड़ा सा मैंने क्वेश्चंस, नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो रखे हैं वो ज़्यादा रखने की कोशिश की है, और लेवल जो है वो प्रीलिम्स का लेवल है, आए हुए क्वेश्चंस हैं, तो मैं बस देखना चाह रहा हूँ कि आप कितना अपने आप को तैयार करके रखें हैं सिर्फ 15 दिन की क्लास में। चलिए ऑलमोस्ट डन हो गया टाइम यहाँ पे। अब जरा पढ़ते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कैटेगरी में। 10 हमारे पास लोग हैं, महीने 10 है हमारे पास, जनवरी मार्च, यहाँ लिख लेता हूँ मैं आपके सामने, ठीक है, जनवरी मार्च, जनवरी मार्च मई जून। देखो कभी ऐसे वाले क्वेश्चन आए ना तो महीने सबसे पहले लिखा करो, ठीक है, जुलाई अगस्त सितंबर, सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर। मान लो 10 लोग हैं, 10 अलग अलग फ्लोर हैं, सिंगल केस के साथ जा नहीं सकते हो आप, इसमें सोच भी नहीं सकते, जाना तो बहुत दूर है। अच्छा महीने जब आते हैं ना तो यहाँ पे एक चीज़ आप ज़रूर ध्यान रखना कि आपको एक चीज़ और करनी होती, क्या पता है, इनके नंबर ऑफ टोटल डेज लिखना। तो ऐसे कर लेते हैं फिलहाल में, है ना, और नंबर ऑफ टोटल डेज जो हैं वो लिख लेते हैं खटाखट खटाखट। Thirty first, thirty first, thirty first, मई थर्टी फर्स्ट का होता है, जून थर्टी, जुलाई थर्टी फर्स्ट, अगस्त थर्टी फर्स्ट, सितंबर तीस, अक्टूबर इकतीस, नवंबर तीस और दिसंबर इकतीस, ठीक है। अब वो याद रखना जो आपको मैंने एक बार बताया था ना कि इनके बीच में 3 लोग हैं या इसके 3 महीने पहले जाता है, तो 3 महीने पहले का मतलब अगर दिसंबर होगा तो उससे दिसंबर से 3 महीने पीछे जाएंगे, मैंने बताया था शुरू शुरू में। चलो शुरू करते हैं इस क्वेश्चन को बनाना मेरे साथ, ठीक है। एम के बारे में बोला गया कि एम अटेंड जो कॉन्फ्रेंस करता है ना वो क्या करता है, इवन नंबर ऑफ डेज वाले किसमें, महीने में। तो एम कहाँ आ सकता है, एम आ सकता है जून में, एम आ सकता है सितंबर में, एम आ सकता है नवंबर में, ठीक है। तो एम नवंबर, एम सितंबर और एम जून, तीनों कहानी हो गई, इवन नंबर ऑफ डेज, ठीक है, और तो कोई है नहीं। आगे देखो, only 3 person between P and M. देखो पर्सन बोला गया तो आपको यहाँ पे पूरा लेके चलना पड़ेगा। अगर एम यहाँ है तो 1 2 3 छोड़ के पी नहीं आ सकता, 1 2 3 छोड़ा पी आ गया, 1 2 3 छोड़ा पी आ गया, 1 2 3 छोड़ा पी आ गया। मंथ बोला जाए तो ध्यान रखना, ठीक है। आर अटेंड 2 मंथ बिफोर, देखो अब ये ध्यान रखने वाली, 2 मंथ बिफोर पी, पी के 2 महीने पहले आर है, तो पी का महीना कौन सा, जुलाई, तो जुलाई का महीने 2 महीने पहले जाओ, जून और मई, आर यहां आ जाएगा।
पी से दो महीने पहले, जुलाई के दो महीने पहले जाएंगे तो मई आ जाएगा, मई से दो महीने पहले जाएंगे तो क्या होगा, मार्च आएगा, आर यहाँ आ जाएगा। और पी अगर अक्टूबर में है तो अक्टूबर से दो महीने पहले जाओ तो क्या होगा, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, तो आर यहाँ आ जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट कड़ी है जो आपने बहुत अच्छे से सीखी हुई है, जानी हुई है पहले भी। आगे तो क्या क्या बोला गया इसमें, जितने लोग, the number of person attending between Q and J, जितने लोग क्यू और जे के बीच में आ रहे हैं, फिलहाल ना तो मुझे क्यू और का पता है ना तो जे का, उससे वो जो है number of person between Q and J is twice the number of person attending between P and O, मतलब पी और ओ के दो गुने, पी और ओ के दो गुने, ठीक है। मैं ऐसे कर लेता हूं कि पी और ओ की जो वैल्यू है उसको दो कर दो तो पी और क्यू और जे का डेटा आ रहा, यही है ना बेटा, एक बार चेक कर लेना, ठीक है। यही बोला गया ना, क्यू और जे के बीच भाग लेने वाले व्यक्तियों की संख्या पी और ओ के बीच भाग लेने वाली संख्या से दो गुनी है, ठीक है, यही था। आगे इसके बाद क्या बोला गया, both Q and O attend the conference in consecutive months. Q और ओ लगातार महीनों में है, ठीक है। तो इसको मैं लिख लेता हूं कि क्यू के जस्ट बाद ओ, याद रखना लगातार या कंसेक्यूटिव, कंसेक्यूटिव, ठीक है। O attend conference after August, अब ओ अगस्त के बाद अगर आएगा तो अगस्त के बाद दो लगातार महीने कौन है, सितंबर अक्टूबर ही है, सितंबर अक्टूबर है, तो क्यू और ओ की बात ऐसे कर लें, लगातार दो महीने में है, ठीक है। ऑब्लिक भी हो सकता है इसमें, देखो लगातार दो महीने कौन से हैं, अक्टूबर नवंबर हो सकता है, नवंबर दिसंबर हो सकता है। इसमें देखो लगातार दो महीने कौन से हैं, यही है, तो क्यू ओ, इसमें थोड़ा सा डाउट छोड़ दो। आगे देखो पी और ओ के बीच में कितने आ रहे हैं बेटा, इसमें एक आ रहे हैं, तो इसका डबल कर दो तो दो हो जाएगा, तो क्यू और जे के बीच में कितने हो जाएंगे, दो, तो अगर क्यू यहाँ है तो एक और दो छोड़ दो तो यहाँ पे जे नहीं आ सकता, ठीक है, तो ये वाला केस तो गलत हो जाएगा। इसमें देखो पी और ओ के बीच में कितने आ रहे हैं, दो लोग, तो भाई साहब क्यू और जे के जे के बीच में कितने लोग आ जाएंगे, चार, चार, क्यू और जे के बीच में चार, तो क्यू यहाँ है तो एक दो तीन चार छोड़ा तो जे यहाँ आ गया, ठीक है, ये डन हो गया हमारा। आगे देखो इसमें अभी डाउट है, अच्छा क्यू जो है वो दिसंबर के पहले, ठीक है। आगे देखो नेक्स्ट, आगे जो लाइन बोली गई है, एन जो है ना, N attend the conference five month after L, L से पांच महीने बाद कौन है बेटा, एन। अब देखो महीने आया है, अगर महीना आया है इसका मतलब वो याद रखना आप कैसे मैंने बताया था, एल से पांच महीने बाद कौन है, एन, ठीक है, और आई दिसंबर में नहीं आएगा।
आई दिसंबर में नहीं आएगा, आई की जगह ये बची, ये बची, ये बची। अगर इस केस को लेके चले, ये केस तो हमारा गलत है, ये केस तो गलत है, ये हो सकता है। अब एल जो है ना, N attend the conference five month after L. अच्छा, अगर एल जनवरी में है, अगर मान लेते हैं एल जो है बेटा, पेन कलर चेंज कर ले रहा हूं मैं, एल अगर बेटा जनवरी में है तो जनवरी से पांच महीने आगे जाओ, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जुलाई, मई, जून, सॉरी जून, तो यहां पे कौन आ सकता है? एन आ सकता है। सेटिस्फाइड है एन एल से पांच महीने बाद। अच्छा, मान लो अगर एन जून में होता, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, नवंबर तो भरा हुआ है, तो एल और एन की जगह फिक्स हो गई है, आई नीचे नहीं होगा, मतलब आई की जगह ये हो जाएगी। और अगर आई की जगह ये हो चुकी है तो जल्दी से बता दो कौन सा नाम बच गया। आई हो चुका है, जे हो चुका है, के हो जाएगा यहां पे, अगर मैं गलत नहीं हूं तो चेक करो, सारी कंडीशन सेटिस्फाइड है बेटा ये वाले केस में, ठीक है। इस तरीके के क्वेश्चंस हम लोगों ने करे थे, इस तरीके के क्वेश्चंस हमने काफी करे हुए थे, ठीक है। चेक कर लो सारी कंडीशन मैच हो रही कि नहीं, ठीक है। जल्दी जल्दी देख लो आप। एम जो है ना इवन नंबर ऑफ डेज में है, तो M even number of days में है। Only three person between P and M, यहां है तो एक दो तीन किया, पी आ गया। ओनली थ्री परसेंट के बाद क्या बोला गया, R attend two months before P, P जुलाई में है तो आर किस में है, मई में, ठीक है, ये भी सही है। The number of person attending between Q and J, Q और जे के बीच में जो लोग हैं वो दुगने हैं पी और ओ के, तो पी और ओ के बीच में कितने आ रहे हैं, दो, तो इसका मतलब क्यू और जे के बीच में कितने होंगे, चार, तो क्यू यहाँ है तो एक दो तीन चार, ये हो गया जे, ठीक है। आगे देखो क्यू और ओ कंसेक्यूटिव में है, ठीक है। ओ अटेंड कॉन्फ्रेंस आफ्टर अगस्त है, अगस्त के बाद है, ये भी सही है। उसके बाद क्या बोला गया, बट बिफोर दिसंबर भी है, ठीक है। N attend after five months L, ठीक है। आई डज नॉट अटेंड दिसंबर, ठीक है, सारे कंडीशन मैच हो रही है, ठीक है बेटा। चलो आ जाओ नेक्स्ट पे। ये क्वेश्चन आपके सामने मैं पहले इतनी बार कराया हूं ना कि आपको वो महीने वाला कंसेप्ट क्लियर होगा। तीन महीने पहले मतलब तो जुलाई है तो जुलाई से जून ऐसे करके पीछे आप जाएंगे, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन हमारा जो है, मैं चाहूंगा कि इस क्वेश्चन को आप एज अ होमवर्क ले लो और इस क्वेश्चन को बिल्कुल उसी तरीके से करना जैसे मैंने बताया हुआ है, ठीक है। तो आज के होमवर्क क्वेश्चन को मैं डिस्कस कर रहा हूं, करूंगा नेक्स्ट क्लास में ये वाले को, क्योंकि पिछले वाला होमवर्क जो मैंने दिया था बहुत ईजी दिया था और मेरे ख्याल से आप लोगों ने इसको किया भी होगा। तो ये क्वेश्चन होमवर्क देने जा रहा हूँ, ठीक है। इसको आप जरूर चेक कीजिएगा, एक बार स्क्रीन स्क्रीनशॉट ले लो। और एक लास्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, इसको कर लेते हैं। छोटा सा क्वेश्चन है, ठीक है, छोटा सा क्वेश्चन है ये, इसको एक बार चेक करिए जरा सा।
आज का लास्ट क्वेश्चन ये है, छोटा सा ही क्वेश्चन है। मैं काम करूंगा, टाइमर ऑन कर दे रहा हूं इसमें, दो मिनट तीस सेकंड का समय शुरू हो चुका है। मैं इसको नीचे कर दिया हूं, देखो जरा। आज मैं थोड़ा सा आप लोगों के कमेंट्स ध्यान नहीं दिया हूं क्योंकि मैं आज फोकस किया हूं नंबर ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा कराने के, ठीक है। तो उसको आप माइंड मत कीजिएगा, आप लोग यहाँ पे फोकस होके क्वेश्चंस बनाइएगा। एक मिनट तीस सेकेंड ऑलमोस्ट बचे हैं। चलो, उम्मीद है आपने इसको बना लिया होगा। बहुत ही छोटा क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा दिमाग लगने वाला है नहीं। और आज के क्वेश्चंस आपको ये डिसाइड तो करके दे ही रहे होंगे कि आज के क्वेश्चन बहुत ईजी है और आप लोग को बनाने में दिक्कत नहीं जाएगी। अब यहाँ पे क्या बोल रहा है कि आठ, कितने क्वेश्चन यहाँ पे पर्सन आठ हैं, ठीक है। तो बिना समय गवाए आठ का हम डायग्राम बना लेते हैं, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर दो केस बना के चलेंगे, जाहिर सी बात है दो केस के साथ ही हमको चलना है, ठीक है। तो अगली लाइन इसमें क्या बोली जा रही है क्वेश्चन में, चार लोग कॉर्नर पे हैं, चार बीच में, ठीक है। ये देखो ये चार चार का केस। अब ऐसे क्वेश्चन को अगर मैं ना भी बनाऊं ना तो मुझे नहीं लगता है कि आपको कोई दिक्कत जाने वाली है। इस क्वेश्चन में कहीं से कोई दिक्कत आपको नहीं जाएगी। अच्छा, इसमें क्या बोला गया है, आ, सबसे पहले जो अच्छी चीज है कि केवल दो ही ऐसे लोग हैं ना जो कहाँ देख रहे हैं, बाहर, ठीक है। दो लोग ऐसे हैं जो कहाँ देख रहे हैं, बाहर देख रहे हैं, इसको लिख लेता हूं मैं, ठीक है। अच्छा, एक चीज और यहां बोली गई कि two person who are facing outside the centre are are sitting in the middle of a table. ये जो बाहर लोग देख रहे हैं ना, वो बेटा कहाँ देख रहे हैं, वो बैठे हैं बीच में, मतलब मिड ऑफ द टेबल बैठे हुए हैं, ठीक है। मुझे नहीं पता, चार हमारे पास पॉइंट है यहाँ पे, चार एज दिख रहे हैं बीच वाले, ठीक है, नो वरीज। शुरू करते हैं यहां से। आर जो है ना वो इमीडिएट नेबर है एस का, मुझे नहीं पता कहीं भी आ सकता, तो अलग से लिख लो कि आर और एस अगल बगल बैठे हुए हैं, ठीक है। डब्ल्यू जो है वो क्यू के राइट में कहाँ पे है, थर्ड पे है। तो एक काम करते हैं, इसको शुरू कर लेते हैं। क्यू यहां कर लो, क्यू को अंदर दिखाओ, क्यू के राइट थर्ड पे कौन आ जाएगा, डब्ल्यू। राइट थर्ड बोला गया ना भाई।
आर इज, अच्छा ठीक है, डब्ल्यू थर्ड राइट है, ठीक है। इसमें क्यू को बाहर दिखाओ, इसमें अंदर दिखाया है, इसमें बाहर दिखाया है। एक दो तीन, यहाँ पे कौन आ जाएगा? डब्ल्यू। आगे बोला गया एंड, एंड मतलब किसकी बात हो रही है बेटा? डब्ल्यू की, जो डब्ल्यू है ना वो टी के जस्ट बाईं तरफ है, और टी कहाँ बैठा है बेटा? बीच में। तो टी इधर भी आ सकता है, इधर भी आ सकता है। तो एक काम करते हैं, टी के बाईं तरफ डब्ल्यू है और टी कहाँ बैठा है बच्चों? यहाँ मिड में बैठा है। आगे देखो यहाँ पे क्या बोला गया, जो पी है उसका चेहरा आर की तरफ होना चाहिए। इसका मतलब देखो आर जो है ना उसकी तरफ कौन देख रहा है? पी देख रहा है, ठीक है। आगे देखो जो टी है वो बाहर की तरफ देख रहा है, अच्छी बात ये, अगर टी बाहर की तरफ देख रहा है और टी के बाएं डब्ल्यू है तो टी इसमें यहां रखें और बाहर दिखाएं तो बाएं तरफ डब्ल्यू आ जाएगा, इसमें बाहर दिखाएंगे तो डब्ल्यू बाएं तरफ इधर नहीं आ पाएगा, तो टी की जगह फिक्स हो गई। इसमें देखो टी यहां है और बाहर देख रहा है तो उसके बाएं तरफ कौन हो गया? डब्ल्यू, ठीक है भाई, ये मामला सेट है। एस इमीडिएट लेफ्ट है क्यू के, ये क्वेश्चन आप मैक्सिमम दो मिनट में लगाएंगे आप। एक्स सॉरी जो कौन है एस क्यू के बाईं तरफ है, तो अगर क्यू अंदर देख रहा है तो उसके बाईं तरफ एस यहां आ जाएगा, इसमें एस यहां आ जाएगा, ठीक है। और जैसे ही एस आया तो उसके बगल में कौन आ जाएगा बेटा? आर आ जाएगा, तो यहां पे आर हो जाएगा, यहां पे इसमें आर हो जाएगा, ठीक है। और आर के सामने कौन हो जाएगा? पी। आर के सामने देखो इसमें पी नहीं हो पा रहा, ये वाला केस गलत हो गया, तो ये वाला केस हमारा क्या है, बिल्कुल सही जा रहा है। आगे देखो, आ, आगे देखो एस जो है वो क्यू के इमीडिएट लेफ्ट में हो गया। यू जो है ना बेटा वो इमीडिएट नेबर है पी का, यू जो है वो पी का नेबर है। ये देखो यू यहां गया और यू किसकी तरफ देख रहा है? वी की तरफ देख रहा है। ये देखो हमको जो दो बाहर लोग देख रहे थे वो कौन कौन मिल गए हैं, तो आप कहोगे कि सर वो कौन है, क्यू है और टी है। तो उम्मीद है ये क्वेश्चन आपका बन गया होगा। देखो बाकी लोग तो अंदर देख रहे हैं, इसमें कहीं किसी को गुंजाइश नहीं है, ठीक है। आसान क्वेश्चन है, आसानी से आपने इसको बना लिया। एक क्वेश्चन मैंने आपको होमवर्क में दिया है, उसको आप जरूर ट्राई कीजिएगा। और आज मैंने ज्यादा आपके कमेंट पिक नहीं करे क्योंकि आज मैंने ज्यादातर क्वेश्चन कराने थे आपको, और आपने देखा भी कि आज हमने क्वेश्चन कराए, ठीक है। तो उम्मीद है कि आपको आज का सेशन अच्छा लगा होगा, आपने काफी कुछ सीखा होगा। बाकी नेक्स्ट क्लास में हम करेंगे और ऐसे ही इजी, मॉडरेट और हाई और सुपर हाई जो क्वेश्चंस होते हैं इनकी कड़ी को हम लेके चलेंगे। आप खुद ये फील करेंगे कि आपका सेशन जो है, सेशन दर सेशन आपके अंदर बहुत अच्छी इंप्रूवमेंट आ रही है, क्योंकि कहा जाता है ना कि practice makes a man perfect. तो जुड़े रहिए ऐसे ही। होमवर्क आंसर कमेंट बॉक्स में तो जरूर जरूर दीजिएगा और बताइएगा कि सेशन आपको कैसा लगा। Thank you so much. जाने से पहले सेशन को लाइक कर देना। Take care, all the best and जय हिंद।